तो दोस्तो आजके इस वीडियो में अमबात कने वाले हैं एसी बिजिनेस आइडिया के बारे में जिसमें आप डेली एक हजार रुपे कमा सकते हो इसमें आपको ज्यादा नहीं मात्र बारेसो रुपे की एक पेटी आपको खरीजना है और दीन भर में आपको पूरा टारगे बिजिनस करते हो तो इसमें आपको कभी मंदी देखने कोई नहीं मिलेगा मतलब इसमें आपको हमेशा बिजिनस चनले वाला है इसमें कभी आपको मंदी नहीं मिलेगी हर एक समय में हर एक घर में यूज होने वाला पूड़क्ट है तो दोस्तो देखिए इस बिजिनस को श 200-300 रुपए कमाना उनके लिए बहुत बड़ी मुश्किल की बात है लेकिन अगर आप लोग एक बीडियो ध्यान से देख लेते हो अगर आप लोग बेरोजगार हो तो मैं गारंटी देता हो कि मातर एक पेटी बेचने के बाद आप इस पुड़ेट को फुटकर में नहीं होल सेल में बेचने के बाद आप इस बिजनेस को सुरू करने के बाद डेली एक हजार रुपे बहुत एजली आप कमा पाएंगे इसके लिए आपके पास रहना क्या चाहिए इसके लिए आपके पास एक बाइक रहना बहुत जरूरी है अगर बाइक रहेगा तो आप डेली एक ह रुपए नहीं लगाना है मात्र बारे सो रुपए आपको इन्वेस्ट करना है और बारे सो रुपए से आप जो है कि डेली एक हजार यानि महीने की कमाई 30,000 रुपए बहुत आसानी से कर सकते हो तो चलिए फिरेंट जान लेते हैं कि इस बिजनेस को सुरू करने के लिए क्या आपको कोई लाइसेंस बनावना पड़ेगा इस बिजनेस को सुरू करने के लिए क्या गाव में सुरू करेंगे या सहर में सुरू करेंगे इस पुड़ एक से एक best latest और new business idea लाता हूँ जो कि बहुत सारे लोग बेरुजगार है और वे लोग देख करके आज अच्छा खासा तैसे बहुत सारे लोग कमा रहे हैं मेरे ही business idea को देख करके तो चलिए यहाँ पर समसे पहले जान लेते हैं कि यह product कौन सा है और यहाँ पर दीखिए समसे पहले जान लीजिए कि यहाँ पर आपको 30 hangar मिल जाएगा यह जो है ना आपको 30 hangar मिल जाएगा एक hangar में 12 उपीस है और एक hangar का price आपका 40 रुपे पड़ेगा यानि 1200 रुपे मे भी के जाएगा क्योंकि हर इक दुकांदार नहीं से इस पुड़ेट को खरीदेगा कोई कोई दुकांदार ऐसा होगा जिसके पास already पड़ा रहेगा तो ओ दुकांदार आपसे नहीं खरीदेगा तो यहाँ पर आपको करना क्या है कि कम सकम 50 दुकान पर जाएगे तो 50 दु हो जाएगा कोई कोई एक दुकांदार दो-दो हेंगर लेगा कोई एक हेंगर लेगा तो इसी तरह से मिलाकर कि अगर आपका इस थरह का journalists जाता है नो तो एक कौन सा पुड़ाक्त है डुबिलीकेट दूब्लिकेट का मतलब यह नहीं कि बिल्कुल खरा पूड़क्ट है इसकी क्वाल्टी भी अच्छा है यह भी चलता है और यहां पर बात है कि इसमें फर्स्ट वाला भी आता है लेकिन आप सेकेंड वाला अगर आप मार्केट में बेचते हो तो 70 रुपे में 12 पीस जब देलेगा क्योंकि मार्जिंग काफी ज़्यादा होता है और जीनल वाला आपको 90,95 रुपे में आपको एक हैंगर मिलता है और एक आठाए 15 रुपे में तो उसका रेट ज़्यादा होता है लेकिन आपको पंद्रे वाला नहीं दस वाला लेना है यहां पर देखिए आपको मतलब कुछी इस तरह का इस पर डिजाइन लोगों सब छपा हुआ है तो सब लोग अपना परचार करने के लिए थोड़ा अच्छा से प्रिंट करते हैं तो यहाँ पर कलर वेस्ट है क्योंकि इसी कलर में हर एक पैड आता है तो दोस्तो अगर आप इस पुड़ट का बिजनस करना चाहते हो तो इसमें आप 1200 रुपे इन्वेस्ट करके आप अपने बाइक पर लोड करके उसके गों करके इस बिजनस को बहुत एजली कर साकते हो आपको घर घर नहीं देना आपको छोटे छोटे जीदेने भी दुकान है हम सभी दुकानों पर आपको पूछते जाना है और पूछते हुए आपको आगे बढ़ते जाना है अगर 10 दुकान में पांच दुकानदार खरीदते हैं तब भी आपका पांच हंगर भीकेगा तो एक हंगर बेचने पर आपका 30 रुपे का मार्जिंग होता है पांच हंगर बेचेंगे तो 1.500 रुपे का मार्जिंग होगा और पूरा पेटी बेच लेते हो तो यहाँ आप 900 रुपे की मार्जिंग होगा अगर एक दिन में एक पेटी बिखता है तो अगली दिन टार्गेट करिए कि एक पेटी से 2-4 हंगर जादा भी कि दीरे दीरे जब आपका मार्केट बन जाएगा तो बहुत आपका दो पेटी तीन पेटी निकलने लगेगा एक दिन में देखिए अभी आप लोग यह मत कर यह गा कि डेली डेली बिजनेस इस पुड़ेट को सेल करेंगे तो कौन से दुकान दाल लेंगे आपको करना क्या है कि मैंने आपको बताया है कि आपके पास बाइक रहना चाहिए अगर बाइक है तो आप बहुत जो है कि दूर दूर जाकर के डिफरेंट डिफरेंट गाउं में या फिर डिफरेंट डिफरेंट सिटी में जाकर के इस पुड़ेट को सेल कर सकते हो तो दो 35 वाला एकदम बिल्कुल लो क्वाल्टी का होता है तो आपको 35 वाला नहीं 40 वाला ले करके आप इस पूड़ेट का बिजनस कर सकते हो तो बस आज के इस वीडियो में इतना है फिर मिलता है लिए वीडियो में किसी नेक्स्ट नेट आपके साथ तब तक के लिए गुडबाय तक क्या थैंक यू फिर नेट वीडियो देखने के लिए